Hi everyone, welcome back to Apni Kaksha. आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं NCERT end exercise for chapter number 3, that is atoms and molecules. इस वीडियो के अंदर हम सारे के सारे एनसीईआरटी के आपके एंड एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। बट इस वीडियो को देखने से पहले आपको पहले जाके सारे कॉन्सेप्ट सीखने होंगे, पूरे के पूरा चैप्टर पढ़ना होगा, समझना होगा। तो आप चैनल के ऊपर Atoms and Molecules की पूरी डिटेल्ड वीडियो डली हुई है, आप जाके पहले उसे देखिए, उसके बाद आप ये वीडियो देखिएगा ताकि आप साथ साथ क्वेश्चंस को खुद भी कर पाएँ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन आपका हम देखने वाले हैं। यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया है आपसे। A 0.24 gram of sample of compound of what of oxygen and boron was found by analysis to contain 0.096 grams of boron and 0.144 grams of oxygen. हमें क्या निकालना है? Calculate the percentage composition of the compound. हमें निकालनी है परसेंटेज कॉम्पोजिशन, ठीक है, ओके। परसेंटेज कॉम्पोजिशन हमको पूछी गई है, निकालनी है। हमें गिवन क्या है? हमें सैंपल का गिवन सैंपल का मास गिवन है, हमें मास ऑफ सैंपल, सैंपल का मास गिवन है कितना है? 0.24 ग्राम्स हमें गिवन है, ठीक है। और हमसे पूछा क्या है? हमसे पूछा गया है बोरोन का और ऑक्सीजन दोनों का ही परसेंटेज कॉम्पोजिशन हमसे पूछा है, जबकि हमें मास भी गिवन है, मास ऑफ बोरोन, बोरोन का मास भी हमें गिवन है कितना? 0.096 ग्राम्स, और मास ऑफ ऑक्सीजन भी हमको गिवन है कितना है? 0.144 ग्राम्स। अब हमें निकालनी है परसेंटेज कॉम्पोजिशन। परसेंटेज कैसे निकालते हैं? आपके मान लो मार्क्स आए हैं 90, टोटल आपका एग्जाम हुआ था 100 मार्क्स का। मैं कह दूं कि मुझे ना इसकी परसेंटेज निकाल के दिखाओ कि आपके कितने परसेंट आए। मैं मार्क्स नहीं पूछ रही, मैं कह रही हूँ परसेंटेज में मुझे बताओ कैसे निकालोगे। जितने तुम्हारे मार्क्स तुमने ऑब्टेन किए, मार्क्स ऑब्टेन अपॉन जितना टोटल नंबर का पेपर था, जितने में से आए उसको 100 से हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। परसेंटेज मतलब 100 के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं ना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, नाइन्टी, नाइन्टी तो तुम्हारे मार्क्स आए हैं, ठीक है, और 100 में से आए हैं, ठीक है, और हमें परसेंटेज निकालनी है, तो क्या आ जाएगा देखो 90% तुम्हारे मार्क्स आए हैं। इस तरीके से हम क्या निकालते हैं परसेंटेज, यानी कि जितना आए तुम्हारे ऑब्टेन मार्क्स अपॉन टोटल जितने नंबर का एग्जाम था उसको फिर परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाई बाय 100। इस तरीके से हम निकालते हैं परसेंटेज। तो यहाँ पे भी तो वही पूछा है, यहाँ पे क्या पूछा है? परसेंटेज कॉम्पोजिशन पूछा है। Percentage composition of boron, boron का परसेंटेज कॉम्पोजिशन पूछा है, तो हमारा बोरोन है कितना, इतना इतना ग्राम प्रेजेंट है, 0.096 ग्राम्स बोरोन प्रेजेंट है। कितने में टोटल सैंपल कितना है?
टू फोर ग्राम्स, ठीक है। अब इसका परसेंटेज कॉम्पोजिशन मतलब इसको हम 100 से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो क्या बन जाएगा ये 96 अपॉन पॉइंट हटा के यहाँ पे क्या आ जाएगा 1000 इंटू 24 आ गया, ठीक है। इसको कर लिया हमने 100 इंटू में ये वाला परसेंटेज वाला 100 हमने यहाँ पे लिख दिया। अब इसको सॉल्व कर सकते हो ना, ये 2 से 2 ये इससे कट हो गया, आगे क्या बच गया हमारे 96 अपॉन 24 इंटू में 10, तो ये 4 इंटू 10 यानी कि 40% हमारा क्या प्रेजेंट है, बोरोन प्रेजेंट है। अब हमसे बोरोन के साथ साथ परसेंटेज कॉम्पोजिशन पूछी है ऑक्सीजन की भी। तो एक बात बताओ, हम निकाल कितने में से रहे हैं, हम निकाल तो 100 में से रहे हैं ना, 100 में से हम निकाल रहे हैं, ठीक है। टोटल 100 में से हम फाइंड आउट कर रहे हैं। अब टोटल 100% सैंपल में से ना 40% जो है ना वो बोरोन प्रेजेंट है, तो मुझे बताओ ऑक्सीजन कितनी होगी। सिंपल हम क्या करेंगे, 100 में से 40 को माइनस कर देंगे ना, 100 में से क्या किया हमने, 40 को माइनस कर दिया, कितना आ गया 60%, यानी कि, यानी कि जो ऑक्सीजन है वो 60% प्रेजेंट है हमारे सैंपल के अंदर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। मैं इस साइड हो जाती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो, नोट डाउन कर लो, फिर हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, when 3 grams of carbon is burnt in 8 grams of oxygen, हमने ना कार्बन को, कार्बन को रिएक्ट कराया है किसके साथ, बर्न किया है ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ बर्न किया है, तो हमें क्या मिला, कार्बन डाइऑक्साइड मिली है, CO2 गैस हमें वहां पे मिली है। अब बोला गया है हमें अमाउंट गिवन है, हमें जो कार्बन है वो कितना गिवन है, 3 ग्राम्स, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 3 ग्राम तो ऑक्सीजन है जी, ऑक्सीजन कितनी है, 8 ग्राम कितनी दे दी है, ऑक्सीजन दे दिया जी। अब इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जब ये आपस में रिएक्ट करते हैं तो 11 ग्राम्स ऑफ CO2 हमें मिलती है, ये इन्होंने बताया। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम 3 प्लस 8 को ऐड करते हैं तो कितना मिलता है हमें 11, यानी कि जितना हमने रिएक्टेंट दिया उतना ही हमें प्रोडक्ट मिल रहा है। ये क्या है, law of conservation of mass है, ठीक है, जो हमने पढ़ा भी था, very important law of conservation of mass, law of conservation of mass है ये, ठीक है। इसकी स्टेटमेंट भी आनी चाहिए, पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है। ओके, अब हमको बाय मास इसकी कॉम्पोजिशन, अगर हम इसका रेशियो निकालें, ठीक है, किसका, CO2 का, तो हमारे पास कितना है, देखो कार्बन का, कार्बन एक है, ऑक्सीजन कितने हैं, 2 है, तो कार्बन का मास होता है 12 और ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा यहाँ पे, एक ऑक्सीजन का मास होता है 16, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 32। जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, इसको हम डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा 3 रेशियो, यहाँ पे देखो कितना आ जाएगा, इसको सिंप्लीफाई करने के बाद 3 रेशियो 8 आ जाएगा। यानी कि जहां से हमें क्या समझ में आया, law of constant proportion, law of constant composition. इसका मतलब क्या हुआ कि जब तीन पार्ट कार्बन एट पार्ट ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगी तभी CO2 बनेगी। चाहे वो CO2 कहीं से मर्जी रिलीज हो रही हो, चाहे वो प्लांट्स छोड़ रहे हो, चाहे हम ह्यूमन बींग्स उसको रेस्पिरेशन के टाइम पे छोड़ रहे हों, या फिर वो किसी इंडस्ट्री से निकल रही है CO2 गैस, कहीं पे भी अगर वो CO2 प्रेजेंट है तो वो किस चीज़ से कैसे बनी हुई है, तीन पार्ट कार्बन से, तीन पार्ट कार्बन प्लस में आठ पार्ट किसके लगे हैं उसके अंदर, ऑक्सीजन के लगे हुए हैं। दिस इज फिक्स, तभी हम उसको क्या कह रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड कह रहे हैं। दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब हम देखते हैं कि आगे हमसे पूछा क्या है। हमसे पूछा है what mass of carbon dioxide will be formed when three grams of carbon is burned with fifty grams of oxygen. उन्होंने कहा कि तुम कार्बन तो तीन ग्राम ही ले लो, बट ऑक्सीजन ना हमें तुम्हें, हमने तुम्हें ज्यादा दे दी, कितनी दे दी, फिफ्टी ग्राम्स दे दी, तो उससे क्या यूज होगा, जब हमें पता है CO2 को बनने के लिए सिर्फ और सिर्फ आठ पार्ट ऑक्सीजन ही चाहिए, तो हम फिफ्टी ग्राम्स का करेंगे क्या, ठीक है। यूज हमारी कितनी होनी है, आठ ग्राम ही होनी है, यानी कि फिफ्टी माइनस एट, जो लेफ्ट पार्ट है हमारा वो क्या रहेगा, अनरिएक्टेड रहेगा, उसका कोई भी यूज नहीं है। चाहे तुम हंड्रेड ग्राम ऑफ ऑक्सीजन दे दो, यूज हमारी उसमें से आठ ही होनी है। सारी जो बच गई, आठ में से जो बच गई वो हमारी क्या होगी, सारी की सारी अनरिएक्टेड रहने वाली, उसको कोई भी काम नहीं है, ठीक है। तो यानी कि एंड में चाहे हमें वो पचास दे दे, ठीक है, चाहे हमें वो ऑक्सीजन फिफ्टी दे दे, चाहे वो हंड्रेड दे दे, चाहे सिक्सटी दे दे, हमारा जो आंसर है, ठीक है, वो कितना आएगा, CO2 हमें कितने मिलने वाली है, इलेवन ही मिलने वाली है। क्यों, क्योंकि रिएक्ट तो एट ही करेगी ना, ठीक है। ये क्या है, लॉ ऑफ कांस्टेंट कॉम्पोजिशन है। क्लियर हुआ? चलिए इसको समझ लीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए कैसे मैंने बताया है। आगे फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो, what are polyatomic ions. Poly मतलब मल्टीपल, एटॉमिक मतलब जिसके अंदर डिफरेंट टाइप के Atoms वहां पे कंबाइन करके एज अ होल एक जब स्पीसीज वो काम करती है। कैसे, देखो कार्बोनेट का अगर हम एग्जांपल लेते हैं, सी ओ थ्री टू माइनस, ये क्या है, एक आयन है, ठीक है, आयन है। कैसा आयन है, पॉलीएटॉमिक। क्यों? क्योंकि इसके अंदर multiple ions, more than one यहाँ पे, मोर देन टू यहाँ पे आयंस प्रेजेंट है, इसी वजह से इसको हम क्या कहते हैं, पॉलीएटॉमिक आयंस कहते हैं। तो यहाँ पे कार्बोनेट का एग्जांपल तुम दे सकते हो, नाइट्रेट का दे सकते हो, नाइट्राइट का दे सकते हो, फॉस्फेट का एग्जांपल तुम दे सकते हो इसके अंदर, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीएटॉमिक आयंस बोलते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी के अंदर आपकी एक टेबल गिवन है जो हमने लेक्चर के अंदर बहुत अच्छे से डिस्कस भी की थी, जिसकी हेल्प से तुम वैलेंसीज को, अ, याद करते हो, चार्ज को याद करते हो और फिर क्रॉस वैलेंसी मेथड से केमिकल फॉर्मूला लिखते हो, तो वो इंपॉर्टेंट है, वहीं से ही हमने ये वाला एग्जाम्पल उठाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। What are the chemical formula of the following. देखिए केमिकल फॉर्मूला ही पूछ लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्लास में मैंने बहुत सारे केमिकल फॉर्मूलाज प्रैक्टिस कराए थे, बहुत सारे, आराम से ट्वेंटी से ऊपर कराए होंगे, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव कराए होंगे। तो आपको पहले वो वीडियो देख लेना, सारे के सारे फॉर्मूलाज उसमें करवा रखे, उससे बाहर एक भी आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। तो ये भी वहीं से ही पूछे गए हैं, उससे, उससे बाहर से तो कहीं से आएगा ही नहीं एग्जाम में, ठीक है। तो देखिए पहला आपसे क्या पूछा गया है, मैग्नीशियम क्लोराइड, क्या बन जाएगा इसका फॉर्मूला, M G C L two.
अब कुछ बच्चे जो डायरेक्टली एनसीईआरटी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस देख रहे हैं वो कहेंगे कैसे लिख दिया MgCl2, हमें नहीं आता। तो पहले आपको जाके लेक्चर समझना है, कॉन्सेप्ट समझना है, बट यहाँ पे मैं फिर भी एक बार बता देती हूँ कैसे कैसे करते हैं। इसके लिए हम यूज़ करते हैं क्रॉस वैलेंसी मेथड का, MgCl। अब मैग्नीशियम की वैलेंसी कितनी होती है? टू होती है, और क्लोरीन की, क्लोराइड की वैलेंसी कितनी होती है? माइनस वन चार्ज इसके ऊपर होता है, यानी कि वन वैलेंसी होती है इसकी, वन लिखेंगे। अब हम इसको सिंपल क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? Cross multiply. Mg and Cl के नीचे क्या लिखेंगे? Two, Mg Cl and नीचे लगा दिया हमने two, Mg Cl two बन गया। इस तरीके से हम आ, कोई भी केमिकल फॉर्मूला आसानी से और बड़े बड़े ही मजे से लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखो कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड को किस तरीके से लिखेंगे? CaO। CaO क्यों लिखा? कैल्शियम की वैलेंसी दो, ऑक्सीजन की वैलेंसी भी दो, दोनों की वैलेंसी दो है तो कट हो गया, इसी वजह से क्या बन गया? Simple calcium oxide CaO। Next है कॉपर नाइट्राइ नाइट्रेट। कॉपर के लिए सिंबल क्या होता है? Cu। Nitrate के लिए क्या होता है? Nitrate is a polyatomic ion. यहाँ पे देखो ATE, एक नाइट्राइट भी होता है हमारे पास, समझाया था मैंने ये क्लास में। जब ATE आ रहा है यानी कि नाइट्रेट ATE, उस केस में क्या होता है? नंबर ऑफ ऑक्सीजन ज्यादा होते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा? नाइट्रेट के केस में NO3, ऑक्सीजन ज्यादा होंगे। नाइट्राइट होता है NO2 होता, ठीक है। चार्ज इसके ऊपर होता है माइनस वन, यानी कि वैलेंसी हो गई वन, कॉपर की वैलेंसी टू हो गई। इसको हमने क्या कर दिया? क्रॉस मल्टीप्लाई। तो क्या लिखेंगे इसको? CuNO3। अब ब्रैकेट क्यों लगाया? क्योंकि पॉलीएटॉमिक आयन है ना, ये चीज भी हमने सीखी थी। तो ये फॉर्मूला हमारा किसका हो गया? कॉपर नाइट्रेट का फॉर्मूला हो गया। नेक्स्ट देखेंगे एल्यूमिनियम क्लोराइड। एल्यूमिनियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? AlCl3। कैसे लिखा मैम? एल्यूमिनियम थ्री होती है वैलेंसी, ठीक है, Cl की वन होती है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो भाई सिंपल, AlCl, ये Cl के नीचे क्या आ जाएगा? थ्री आ गया, सिंपल, AlCl3 बन गया हमारे पास। नेक्स्ट देखेंगे calcium carbonate. Calcium carbonate, calcium के लिए Ca, कार्बोनेट के लिए क्या होता है? CO3, टू वैलेंसी होती है ना इसकी, कैल्शियम की भी क्या होती है? टू होती है, कैंसिल आउट हो गई, तो क्या बन गया? CaCO3, this is calcium carbonate. ठीक है, नोट डाउन कर लो सारे केमिकल फॉर्मूलाज। फिर हम आगे चलने वाले हैं। बहुत ईजी था, टेबल याद कर लेनी है वो वाली जो एनसीईआरटी में हमने पढ़ी थी ना उस दिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Give the name of elements present in the following compounds. ये आपको कुछ कंपाउंड्स गिवन है, इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट है वो हमें बताना होगा। अब इसके लिए हमें आना चाहिए केमिकल फॉर्मूला लिखना, तो यहाँ पे आपसे इनडायरेक्टली केमिकल फॉर्मूला भी चेक किया गया है। क्विक लाइम क्या होता है? ये कॉमन नेम है किस, किसका? कैल्शियम ऑक्साइड का। तो सिंपल फॉर्मूला देख के हम बता सकते हैं यहाँ पे एक तो कैल्शियम प्रेजेंट है और एक यहाँ पे प्रेजेंट है ऑक्सीजन। नेक्स्ट आपके पास हाइड्रोजन ब्रोमाइड। हाइड्रोजन ब्रोमाइड क्या होता है? H B R. H B R में एक हाइड्रोजन और एक क्या है? ब्रोमीन प्रेजेंट है। बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर को क्या किसमें यूज़ करते हैं? बेकिंग के लिए यूज़ करते हैं, केक्स के अंदर, और जो हमारे वड़ा होता है, भटूरे होते हैं, उन सब चीज़ों में हम क्या यूज़ करते हैं? बेकिंग पाउडर का यूज़ करते हैं। क्या फॉर्मूला होता है इसका? N A H C O three, sodium hydrogen carbonate. तो एक यहाँ पे सोडियम है, एक हाइड्रोजन, एक कार्बन और तीन क्या है, ऑक्सीजन है। तो इस तरीके से आपको बताना है। यहाँ पे आपसे एटॉमिसिटी वगैरह भी पूछी जा सकती है, ठीक है, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, आपको केमिकल फॉर्मूला लिखना आना चाहिए। नेक्स्ट है पोटेशियम सल्फेट। पोटेशियम सल्फेट क्या होता है, देखो K two S O four, K two S O four इसका केमिकल फॉर्मूला है। तो इसके अंदर दो पोटेशियम है, एक सल्फर और चार क्या है, ऑक्सीजन है। यानी कि केमिकल फॉर्मूला लिखना आता होगा तो आसानी से सारे के सारे एलिमेंट्स और नंबर ऑफ Atoms भी हम इसके अंदर बता सकते हैं, यानी कि एटॉमिसिटी भी बता सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा है calculate the molar mass of the following substances. कुछ सब्सटेंसेस, कुछ कंपाउंड गिवन है, इन सबका हमें क्या है कैलकुलेट करना है, मोलर मास कैलकुलेट करना है। फर्स्ट पार्ट में आपसे पूछा है इथाइन सी टू एच फोर, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको दे दिया गया है सी टू एच फोर। एक कार्बन का मास कितना होता है ट्वेल्व, यहाँ पे दो कार्बन है तो मल्टीप्लाई बाई टू कर दिया। एक हाइड्रोजन का मास होता है वन you, जिसको हमने फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस में फोर, एक सेकेंड टू है ना, यहाँ पे मिस्टेक कर दिया मैंने, यहाँ पे टू करो, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा टू, तो ये कितना आ गया हमारा टू, ठीक है। तो ये कितना आ गया हमारा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स हमारा सी टू एच फोर का आंसर आ गया है। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा है सल्फर एस एट, एक सल्फर का कितना होता है थर्टी टू, और हमें जो मॉलिक्यूल गिवन है वो क्या है एस एट, यानी कि एट से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे कई बार मॉलिक्यूल्स का यहाँ पे तो आपको एनसीईआरटी के अंदर दे दिया गया है कि इथाइन जो होता है वो सी टू एच फोर होता है, जो सल्फर मॉलिक्यूल होता है वो एस एट होता है, जो फॉस्फोरस मॉलिक्यूल है वो पी फोर की प्रेजेंट में, इसको ढंग से लिखना पी फोर सबस्क्रिप्ट में आएगा, ठीक है, पी फोर की फॉर्म में ही रहता है हमेशा, कंबाइंड फॉर्म में रहता है, सल्फर एस एट की फॉर्म में ही रहता है हमेशा कंबाइंड फॉर्म में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब नाइट्रिक एसिड का अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला नहीं दिया होगा तो कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक केमिकल फॉर्मूला है जो तुम्हें आने चाहिए। Hydrochloric acid is H C L, H two S O four क्या होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है। तो ये कुछ बेसिक बेसिक केमिकल फॉर्मूलाज तुम्हें याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए पी फोर का देखते हैं। अब इसका मास भी अगर एग्जाम में नहीं दे, यहाँ पे तो दे दिया, नहीं दे तो क्या करते, तो यहाँ पे थर्टी वन इंटू में पी फोर है ना, चार फॉस्फोरस है तो चार से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ गया वन ट्वेंटी फोर, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के केस में एच सी एल, एक हाइड्रोजन का वन क्लोरीन का कितना होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो ये आ गया थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव हमारा आंसर। नेक्स्ट पूछा है एच एन ओ थ्री के लिए, तो हाइड्रोजन का कितना होता है वन, नाइट्रोजन का कितना होता है फोर्टीन, ऑक्सीजन का एक, तीन ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का होता है सिक्सटीन, तीन का हो जाएगा सिक्सटीन इंटू में थ्री, इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, आंसर आ जाएगा, सिंपल, बहुत ईजी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम, अ, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए अभी हम नेक्स्ट देखने वाले हैं हमारा next question, what is the mass of, हमें मास बताना है, मास कैलकुलेट करना है किसका, one mole of nitrogen atom का। हमें एटॉमिक मास पता है, हमें क्या, हमें एटॉमिक मास पता है किसका, नाइट्रोजन का।
बिल्कुल मैम, इतने अच्छे से याद कराया था आपने, क्यों नहीं याद होगा? कितना होता है? 14 यू होता है, you for unified mass. तो 1 मोल का, 1 मोल नाइट्रोजन एटम का मास कितना होगा? अरे मैम बहुत आसान है ये तो, इसके एटॉमिक मास के इक्वल ही होता है, पढ़ाया था आपने। किसके इक्वल होता है? एटॉमिक मास के ही इक्वल होता है, यानी कि इसका आंसर कितना आ जाएगा? 14 ग्राम्स। आपको बस इसकी यूनिट चेंज करनी है, यूनिफाइड को किसके अंदर कन्वर्ट करना है? ग्राम के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। चलिए नोट डाउन कर लो, नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है आपसे पूछा गया है 4 mole of aluminium atom, 4 mole aluminium atom का कितना मास होगा? हमें पता है, हमें क्या पता है? हमें 1 मोल का तो पता होता है, 1 मोल एल्यूमिनियम एटम का मास गिवन है, उसके किसके इक्वल होता है? एटॉमिक मास के इक्वल। कितना है दे भी रखा है, देखो यहाँ पे कितना होता है, 27, ठीक है, 27 होता है, ठीक है जी, 27 के इक्वल होता है, 27 ग्राम्स लिख दो यहाँ पे, ठीक है। पूछा कितने में? 4 मोल्स में, 4 मोल्स एल्यूमिनियम एटम का मास हमसे पूछा है, तो 27 इंटू में क्या कर देंगे हम, 4, ठीक है, ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर, इतने ग्राम्स, ठीक है, क्लियर। बस कुछ भी नहीं करना, एक मोल का दे रखा है, 4 का तो निकाल सकते हैं, सिंपल यूनिटरी मेथड से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे 10 मोल्स ऑफ सोडियम सल्फाइट। अब सबसे पहले तो हमें इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पता होना चाहिए भाई, सोडियम सल्फाइट का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पता होगा तभी हम निकाल पाएंगे ना 10 मोल्स के अंदर। तो Na2, सबसे पहले मान लो हमें तुम्हें सोडियम सल्फाइट का केमिकल फॉर्मूला नहीं दिया होता था, फिर क्या करते, फिर हमें ये लिखना पड़ता ना, फॉर्मूला हमें आना चाहिए, Na2SO3, Na2SO3 chemical formula होता है इसका, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला कैसे निकालेंगे, एक सोडियम एटम का मास होता है 23, यहाँ पे सोडियम एटम 2 है, प्लस में एक सल्फर है, सल्फर का होता है 32, और एक ऑक्सीजन का मास होता है 16, और यहाँ पे कितने ऑक्सीजन गिवन है हमें, 2, ठीक है। इसको सॉल्व कर लोगे, मल्टीप्लाई कर लोगे, ऐड कर लोगे, कितना आएगा, 126 ग्राम्स आने वाला है, ठीक है, ओके। अब मुझे निकालना है 10 मोल्स ऑफ सोडियम सल्फाइड का, एक मोल, एक मोल सोडियम सल्फाइड Na2SO3 के अंदर कितना मास है, अभी निकाला 126 ग्राम्स है, तो 10 मोल्स के अंदर कितना होगा, बहुत इजी, 10 से मल्टीप्लाई कर दो, 126 को कितना आ जाएगा, 1260, ये आ गया हमारा मास, सिंपल, क्लियर है। नोट डाउन कर लो, नोट डाउन कर लो इसको, आगे चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं अभी हम। Okay, next question is convert into moles. Moles के अंदर हमें कन्वर्ट करना है, किसके अंदर कन्वर्ट करना है, मोल्स के अंदर कन्वर्ट करना है। क्या करेंगे, देखो क्या गिवन है, मास गिवन है, मोल्स के अंदर कन्वर्ट करना है। तो हमें एक नंबर ऑफ मोल्स निकालने का हमने फॉर्मूला सीखा था, सीखा था मोल्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एन से। Number of moles is equals to given mass, पूरा लिख लेते हैं एक बारी, ठीक है, फिर शॉर्ट फॉर्म में भी लिखेंगे। Number of moles is equals to given mass. Given mass क्या होता है, पढ़ा तो था, याद नहीं आ रहा, तो जाके रिवाइज करना पड़ेगा आपको पहले, ठीक है। गिवन मास अपॉन में मोलर मास, ठीक है, गिवन मास अपॉन क्या होता है, मोलर मास होता है, ठीक है। अब नंबर ऑफ मोल्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं एन से, गिवन मास को हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं और मोलर मास को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से। ये आपका नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने का मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। फर्स्ट आपसे क्या पूछा गया है, 12 grams of oxygen gas. Oxygen gas पता होनी चाहिए, ऑक्सीजन एटम नहीं बोला है, ऑक्सीजन गैस बोला है, तो यहाँ पे हम ओ टू को कंसिडर करेंगे। सबसे ज्यादा यहाँ पे जो गलती होने के चांसेस है वो यही है। तुम ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस को ओ लिख दोगे, ओ का मास लिख दोगे, गलत हो जाएगा। यहाँ पे मास लेना पड़ेगा हमें 32, क्यों? क्योंकि दो ओ है ना, ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, ओ टू ले रहे हैं। ओके, तो पार्ट ए को हम सॉल्व कर रहे हैं, हमें निकालने हैं नंबर ऑफ मोल्स, एन निकालने हैं, गिवन मास अपॉन में क्या किया, मोलर मास किया। गिवन मास कितना है हमें 12 ग्राम दे रखा है तो 12 ग्राम कर दिया। मोलर मास कितना होता है ऑक्सीजन का, एक ऑक्सीजन का 16 होता है मैम, यहाँ पे दो की बात की गई है तो 32 हो गया। इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, कितना हो जाएगा देखो 12 ग्राम अपॉन में ग्राम से ग्राम कट हो जाएगा, ये भी ध्यान रखना, कितना हो गया यहाँ पे 32। इसको हम सॉल्व कर लेंगे बहुत आसानी से, ठीक है। चलो ये फॉर्मूला नोट कर लेना बस अब, capital M small M upon capital M, ठीक है। ये क्या है, नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला। दूसरा यहाँ पे ऑक्सीजन गैस जब दिया है तो ओ टू लेंगे, ओ नहीं लेंगे। कुछ बच्चे क्या करके आएंगे यहाँ पे, कुछ बच्चे करके आएंगे यहाँ पे क्या लिख देंगे, यहाँ पे गिवन मास 12 अपॉन मोलर मास ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन है तो 16 कर दो, गलत हो जाएगा, ठीक है, 32 करके आना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं B part. B part, B part में क्या पूछा है, वही number of moles, given mass upon में मोलर मास। गिवन मास कितना है 20, मोलर मास कितना है, मोलर मास कितना है, वाटर का मोलर मास याद होता है वैसे तो, ठीक है, याद नहीं है तो निकाल लो फटाफट, एच टू ओ, ठीक है, हाइड्रोजन का 1 इंटू टू, टू Atoms है ना, प्लस में ऑक्सीजन का कितना होता है 16 होता है, कितना हो गया 18 ग्राम्स, सिंपल, ठीक है, 18 ग्राम्स फटाफट निकाल सकते हो इसका तो। तो कितना हो गया देखो, गिवन मास मोलर मास हो गया 18, सॉल्व कर लो अब इसको, सिंपल है बस, given mass upon molar mass, simple, question खत्म, ठीक है। ओके, सी पार्ट देखते हैं अभी। सी पार्ट में दिया है 22 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, तो नंबर ऑफ मोल्स वही given mass upon molar mass. Given mass कितना है 22 ग्राम्स, मोलर मास CO2 का हमें निकालना पड़ेगा मैम, याद तो नहीं है, कोई बात नहीं, प्रैक्टिस करोगे तो सीधा याद हो जाएंगे क्योंकि बेसिक बेसिक मॉलिक्यूल्स हैं। तो एक कार्बन का कितना होता है 12 होता है, ठीक है, एक ऑक्सीजन का कितना होता है 16, ऑक्सीजन कितने गिवन है यहाँ पे 2 गिवन है, तो कितना हो गया 44 ग्राम्स हो गया, ठीक है मैम। अब यहाँ पे हम 44 ग्राम लिख देंगे और इसको हम काट सकते हैं, ठीक है, कितना होगा ये, इसको हम सॉल्व कर लेंगे, आप छोड़ दो, ठीक है, कर लोगे ना, इजी इजी सी कैलकुलेशन से कर लोगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको नोट डाउन कर लिया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अभी हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, what is the mass of 0.2 moles of oxygen atom. Mass हमें इस बार कैलकुलेट करना है, नंबर ऑफ मोल्स दे दिए हैं। लास्ट क्वेश्चन में हमें मास गिवन था और नंबर ऑफ मोल्स पूछे हुए थे, जस्ट अपोजिट है। ठीक है, क्या पूछा है, 0.2 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन एटम का मास कितना होगा। ठीक है, क्या पूछा है, 0.2 मोल्स के अंदर हमें पता है one mole, one mole oxygen atom का जो मास होता है वो कितना होता है, 16 ग्राम्स होता है। पता है ना हमें, एक का तो 16 ग्राम होता है, पूछा कितने में है, 0.2 ग्राम्स में पूछा है, तो हम उसको यूनिटरी मेथड से निकाल लेंगे। जबकि हमारे पास एक फॉर्मूला भी है, वही same formula, number of moles is equals to given mass upon में मोलर मास। तो गिवन मास कितना है यहाँ पे, नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे गिवन है हमें, कितना, कितने हैं, 0.2। ठीक है, 0.2 मोल्स हमें गिवन है। Molar mass, molar mass oxygen का हमें पता होगा, गिवन मास हमें निकालना है। ठीक है, मोलर मास कितना है इसका, 16 है, तो जस्ट इसको हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो m की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.2 इंटू में 16, कितना आ जाएगा, 3.2। कर सकते हो सॉल्व, आसान है ना। ठीक है, चलो डायरेक्टली हम क्या लगाएंगे यहाँ पे, यही वाला फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई होने वाला है। यहाँ पे हमें इस बार नंबर ऑफ मोल्स गिवन है, मॉलिक्यूलर मास तो हमें पता ही होता है, नहीं पता होता है तो हम फॉर्मूला से निकाल सकते हैं और निकल के आ जाएगा हमारा स्मॉल एम, वही तो निकालना है, वही पूछा है हमसे। ठीक है, मास पूछा है। नेक्स्ट है बी, बी पार्ट में क्या पूछा है, 0.5 मोल्स ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स। ठीक है, N is equals to M upon M, ये हमें फाइंड आउट करना है। एन हमें गिवन है कितना, 0.5 गिवन है, इसको हम मोलर मास से मल्टीप्लाई कर देंगे, स्मॉल एम आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, स्मॉल एम आ जाएगा। तो मोलर मास वाटर का जस्ट अभी निकाला था, कितना आया था, 18 आया था, तो क्या कर देंगे इसको 18 से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, मोलर मास तो निकालना आ ही गया अभी तक हमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अभी हम। क्या पूछा गया है, calculate the number of molecules of sulphur S eight present in 16 grams of sulphur. तो इसके लिए तो सबसे पहले हमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना पड़ेगा, किसका, एस एट का। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हमने निकाला था, कितना आ जाएगा, 32 इंटू में 8, कितना आ गया है, 256 ग्राम्स। तो 256 ग्राम्स एस एट के अंदर 6.022 into ten raise to power 23 molecules present है किसके, एस एट के। अगर हमें 1 ग्राम एस एट के अंदर निकालने हो तो 6.022 into ten raise to power 23 upon में कितना आ जाएगा, 256 ग्राम्स आ जाएगा। अब हमसे पूछा किसमें है, हमसे पूछा है 16 ग्राम्स के अंदर। 16 ग्राम्स के अंदर निकालेंगे तो 16 से क्या कर देंगे इसको मल्टीप्लाई, सिंपल यूनिटरी मेथड है। तो इस तरीके से जब हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे तो हमारा आंसर आ जाएगा 3.7 into ten raise to power 23 molecules किसके अंदर प्रेजेंट होंगे ये, इतने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे 16 ग्राम ऑफ सल्फर के अंदर। ठीक है, क्लियर? इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अभी हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करने वाले हैं। देखो क्या पूछा गया है, calculate the number of aluminium ion present in 0.051 grams of aluminium oxide. Hint दिया गया है आपको, एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास दे दिया गया यहाँ पे, कितना दे दिया गया 27 यू। ठीक है, तो सबसे पहले हमें एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला लिखना आना चाहिए। क्या होता है, A L two O three. अब मुझसे ये मत पूछना कि A L two O three क्यों आ गया, वैलेंसीज आपको पढ़ाई गई है, टेबल हमने अच्छे से याद की थी वो वाली। ठीक है, अच्छा, तो यहाँ पे हम सबसे पहले एल्यूमिनियम ऑक्साइड का क्या निकालेंगे, मॉलिक्यूलर मास फाइंड आउट करने वाले हैं। दो हमारे एल्यूमिनियम है, एक एल्यूमिनियम का 27 होता है, तीन ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का कितना, कितना होता है 16। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा 102 ग्राम्स हमारा मॉलिक्यूलर मास हो गया। इसका मतलब 102 grams of A L two O three contains two molecule है ना, देखो दो एल्यूमिनियम आयंस प्रेजेंट है यहाँ पे, two into six point zero two two into ten raise to power twenty three. Clear? अब यहाँ पे अगर हमें किसके अंदर निकालना है, निकालना हमें है 0.051 ग्राम्स के अंदर। अब हम यूनिटरी मेथड से कर रहे हैं, 1 ग्राम के अंदर हमें निकालना होगा 1 ग्राम ऑफ A L two O three, इसके अंदर कितना होगा 2 इंटू में same as it is value. इसको ना मैं एन ए लिख रही हूँ, ठीक है, एन ए से रिप्रेजेंट करते हैं ना इसको हमारे, अ, एवोगैड्रो नंबर को। तो यहाँ पे एन ए इंटू में अपॉन में क्या आ जाएगा 102 ग्राम। ओके, अब हमसे पूछा कितने में गया है, हमसे पूछा गया है 0.051 ग्राम्स के अंदर पूछा गया है। तो हम जस्ट इसको क्या कर देंगे, two into N A upon one zero two into में 0.051 ग्राम्स। अब इनको सिंपल हम सॉल्व कर लेंगे और हमारा आंसर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आई होप आपको सारे के सारे क्वेश्चंस समझ में आए होंगे। क्लियर? ओके, सो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। Thank you for watching this video.